Hello everyone, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम EditText का यूज़ कर सकते हैं। ओके, EditText हमें कैसे यूज़ करना चाहिए, तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी डिज़ाइन है जो कि हमने पिछले वीडियोस में जो है सीखते सीखते जो है ये क्रिएट किया हुआ है। ओके, तो अब यहाँ पे हम एक काम करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम EditText का यूज़ करेंगे और वो EditText के अंदर से जो टेक्स्ट होगा वो हम ये टेक्स्ट व्यू के अंदर डिस्प्ले करवा देंगे। ओके, तो यहाँ पे मेन हमारा जो फोकस होगा वो हमारे EditText पे होगा अभी। ओके, तो चलिए अब EditText को पहले हमारे लेआउट में जो है प्लेस करते हैं। तो EditText को ऐड करने के लिए यहाँ पे टेक्स्ट टैब पे आएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत सारे टाइप्स है EditText के। ओके, जो भी हमारी रिक्वायरमेंट हो उसके हिसाब से हम जो है यहाँ पे EditText का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमें यूज़र से सिंपल उसका नेम या कोई और भी प्लेन टेक्स्ट डेटा लेना हो तो हम प्लेन टेक्स्ट का यूज़ कर सकते हैं। अगर यूज़र से कोई पासवर्ड इनपुट करवाना हो तो हम पासवर्ड EditText का यूज़ कर सकते हैं। अगर ईमेल हमें इनपुट करवाना हो तो ईमेल का यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे काम करते हैं, अभी हम प्लेन टेक्स्ट का जो है डेटा यूज़र से हम लेंगे। ओके, तो यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट जो है इसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे यहाँ पे। ओके, और इसे कंस्ट्रेंट करते हैं। एक काम करते हैं, ये टेक्स्ट व्यू को ऊपर ले लेते हैं। ओके, तो ये टेक्स्ट व्यू को मैं बॉटम कंस्ट्रेंट हटा लेता हूँ टेक्स्ट व्यू का। ओके, और ये जो बटन है इसका भी मैं टॉप कंस्ट्रेंट हटा लेता हूँ यहाँ से। ओके, और इसे जो है मैं नीचे कंस्ट्रेंट कर देता हूँ, मार्जिन दे देता हूँ 32। ओके, उसके बाद ये जो हमारा EditText है उसे हम टॉप कंस्ट्रेंट करते हैं हमारे टेक्स्ट व्यू के साथ एंड बॉटम कंस्ट्रेंट करते हैं हमारा जो बटन है उसके साथ। Okay, again left and right side भी हमें कंस्ट्रेंट करना पड़ेगा, तो लेफ्ट एंड राइट साइड भी हम कंस्ट्रेंट कर देते हैं। ओके, ये सेंटर में आ चुका है। इसके बाद इसकी विड्थ जो है वो हम मैच कंस्ट्रेंट कर देंगे, width match constraint. Okay, and margin हम दे देते हैं 16 dp। Okay, तो यहाँ पे हमने जो है सक्सेसफुली हमारे EditText को ऐड तो कर लिया है, लेकिन अब हमें इसे जो है कस्टमाइज करना है। ओके, तो customization के लिए हम जो है टेक्स्ट टैब पे चलेंगे। ओके, और एट्रीब्यूट्स ऐड करेंगे, तो यहाँ पे टेक्स्ट टैब पे आ जाएंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे EditText पे क्लिक करेंगे, तो ये रहा हमारा EditText का कोड। ओके, अब इसे कस्टमाइज कैसे करना है, पहले तो हम इसका बैकग्राउंड कैसे चेंज करेंगे या बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं वो सीखते हैं। तो सिंपल है, जैसे हम सारे व्यूज़ में जैसे बैकग्राउंड ऐड करते हैं वैसे इसमें भी कर सकते हैं। ओके, तो पहले हम बैकग्राउंड ऐड करते हैं, बैकग्राउंड। ओके, अब यहाँ पे कलर भी दे सकते हैं या फिर अगर ड्रॉएबल फाइल देनी हो तो वो भी दे सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कलर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कलर हमने जैसे ही हमने कलर दे दिया है तो यहाँ पे बैकग्राउंड जो है वो कलर के हिसाब से सेट हो चुका है। अब अगर हमें ड्रॉएबल देना हो, जैसे कि हमने यहाँ पे टेक्स्ट व्यू पे दिया है, तो हम इस तरीके से भी बैकग्राउंड जो है वो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ड्रॉएबल सेट करके देखते हैं, ड्रॉएबल राउंड बैकग्राउंड।
ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे ये एकदम अच्छे तरीके से दिख नहीं रहा है, ये पूरा का पूरा जो है टेक्स्ट व्यू को रैप कर रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पैडिंग दे देंगे। ओके, तो यहाँ पे हम पैडिंग दे सकते हैं, पैडिंग और 8 dp। Okay, अगर थोड़ी और ज़्यादा करनी है तो 16। ओके, 16 dp। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने EditText में जो है 16 dp padding दे दी है और अब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। ओके, EditText है ये। ओके, लेकिन अभी ये हम बैकग्राउंड अभी यूज़ नहीं करने वाले क्योंकि ये एग्जैक्टली सेम लगता है। ओके, तो बैकग्राउंड यहाँ से हटा लेते हैं वापस से हम, और ये नॉर्मल आ गया है हमारे पास EditText. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक लाइन है नीचे। ओके, अगर ये लाइन का हमें कलर चेंज करना हो, ओके, तो ये लाइन का कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पे एट्रीब्यूट देना पड़ता है tint, background tint, okay, colour primary. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर हम टिंट चेंज करेंगे तो ये जो लाइन है उसका कलर चेंज हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से हम जो है कलर चेंज कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद टेक्स्ट की बारी, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम जो है पहले से प्रीसेट भी कर सकते हैं टेक्स्ट को। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टेक्स्ट है। ओके, तो टेक्स्ट अगर हमें टेक्स्ट नहीं चाहते, अगर हम कोई हिंट देना चाहते तो हिंट भी हम दे सकते हैं। तो यहाँ पे काम करते हैं, टेक्स्ट को हटा लेते हैं। ओके, और यहाँ पे हिंट दे सकते हैं हम। तो हिंट ऐड करने के लिए यहाँ पे हिंट एट्रीब्यूट देना पड़ेगा, एंड्रॉयड हिंट, ओके, फर्स्ट वाला। और यहाँ पे जो भी हमें हिंट देना वो हम टाइप कर सकते हैं। तो for example type your name here, हम यहाँ पे हिंट देंगे। Okay, type your name here. Okay, तो आप देख सकते हैं ये हिंट है। ओके, ये टेक्स्ट नहीं है, ये हिंट है। Okay, place holder. Okay, अब अगर हिंट का कलर चेंज करना हो तो हम हिंट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। सिंपल है, hint text colour hint. Okay, text colour hint, और यहाँ पे हमें जो कलर सेट करना वो कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम कलर चेंज कर सकते हैं। ओके, हिंट का, और बाय डिफॉल्ट ये जो है इस तरीके से ग्रे कलर जो है हमें शो होगा। ओके, तो यहाँ पे इसे डिफॉल्ट ही रहने देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने जो है टेक्स्ट कलर, टेक्स्ट का हिंट कलर तो जो है वो भी हमने चेंज करना सीख लिया है। अब टेक्स्ट कलर कैसे चेंज करना है वो भी हमें पता ही है, हमने यहाँ पे टेक्स्ट व्यू में भी सीखा हुआ था, फिर भी यहाँ पे सीख लेते हैं एक और बार। टेक्स्ट कलर चेंज करने के लिए हमें जो है टेक्स्ट कलर एट्रीब्यूट देना पड़ता है। ओके, टेक्स्ट कलर, और यहाँ पे हम कलर एक्सेंट दे देते हैं। ओके, जो कि वाइट कलर है। और अगर चेक करना हो तो यहाँ पे टेक्स्ट सेट कर सकते हैं। ओके, टेक्स्ट सेट कर देते हैं।
नेम। ओके, जैसे हम टेक्स्ट सेट करेंगे तो हमारा हिंट जो है वो गायब हो जाएगा। ओके, क्योंकि हिंट तब तक शो करता है जब तक यूजर ने जो है फील्ड में कुछ डेटा इनपुट नहीं किया हो, तब तक ही हमें जो है ये हिंट शो होता है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्स्ट कलर हमने चेंज कर लिया है। ओके, अब सेम अगर टेक्स्ट स्टाइल चेंज करना हो या टेक्स्ट साइज इंक्रीज करना हो तो वो भी कर सकते हैं। इस तरीके से टेक्स्ट साइज हमें इंक्रीज करना हो 15, ओके 15 कम है, 18 SP कर देते हैं। ओके, 18 SP भी कम है। ओके, 25 SP। तो इस तरीके से हम जो है टेक्स्ट साइज भी इंक्रीज कर सकते हैं, टेक्स्ट स्टाइल भी दे सकते हैं बोल्ड। ओके, तो इस तरीके से हम जो है टेक्स्ट को कस्टमाइज कर सकते हैं इनपुट फील्ड में। ओके, अब जैसे हमने यहाँ पे बटन में ड्रॉएबल सेट किया था, वैसे हम यहाँ पे भी जो है ड्रॉएबल सेट कर सकते हैं। ओके, तो मैं काम करते हैं, इस पे हम एक ड्रॉएबल सेट करके देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे पहले जो है हम इसे अच्छा सा कोई बैकग्राउंड दे देते हैं, वाइट कलर दे देते हैं बैकग्राउंड। ओके, यहाँ से टिंट हटा लेता हूँ मैं और यहाँ पे दे देते हैं हम बैकग्राउंड कलर दे देंगे बैकग्राउंड में, या फिर स्लाइडर राउंड बैकग्राउंड ही दे देते हैं और इसमें जो है टिंट हम ऐड कर लेंगे ताकि कलर चेंज हो जाए, बैकग्राउंड टिंट। ओके, और यहाँ पे हम दे देते हैं कलर कोड के थ्रू कोई कलर दे देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने जो है कलर चेंज कर लिया है, बैकग्राउंड चेंज कर लिया है। ओके, और टेक्स्ट साइज अगेन नॉर्मल कर देते हैं। ओके, ये तो मैंने टेक्स्ट व्यू का कर दिया, इसे सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से टेक्स्ट साइज को जो है हटा लेंगे, उसके बाद पैडिंग भी थोड़ी कम कर देते हैं और ये टेक्स्ट भी हटा लेते हैं। Okay, type your name here, और पैडिंग यहाँ पे हम कम कर देते हैं, 10 कर देते हैं। ओके, 10 dp सही है। ओके, अब हमें क्या करना है, एक ड्रॉएबल जो है वो ऐड करना है। तो एक काम करते हैं, पहले एक ड्रॉएबल ऐड कर लेते हैं हमारे एसेट में। ओके, ड्रॉएबल में, तो उसके लिए राइट क्लिक करेंगे ड्रॉएबल पे, न्यू वेक्टर एसेट। ओके, और यहाँ से डाउनलोड की जगह कोई और आइकन हम जो है चूज कर लेते हैं।
ओके, ये आइकन चूज कर लेते हैं पर्सन। ओके ओके, और यहाँ पे जो है वाइट कलर ही इसे रहने देते हैं। Next, finish. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास आ चुका है IC person black. Okay, तो अब इसका यूज़ कर सकते हैं हम। तो यहाँ पे भी सेम तरीके से हमें जो है, जैसे यहाँ पे हमने बटन पे ड्रॉएबल सेट किया था वैसे ही हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं ड्रॉएबल का। हमें एट्रीब्यूट देना है ड्रॉएबल और direction, drawable left and start right. तो इस केस में हम जो है स्टार्ट पे देंगे। Okay, drawable start IC person black. Okay, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ड्रॉएबल ऐड कर लिया है। उसके बाद पैडिंग भी दे सकते हैं थोड़ी सी, जितनी हम चाहे वैसे दे सकते हैं। तो padding, drawable padding 10, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम देख सकते हैं। 8 दे देते हैं, 8 dp। और कलर चेंज करना हो तो कलर भी कर सकते हैं। ये ऑलरेडी हमने ये सारी चीज़ें सीख ली है। ड्रॉएबल टिंट, यहाँ पे कलर प्राइमरी। ओके, तो इस तरीके से हम ड्रॉएबल भी जो है दे सकते हैं, टिंट जो है वो सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वाइट रहने देते हैं, वाइट काफ़ी अच्छा लग रहा है। ओके, एलिवेशन अगर देना हो तो एलिवेशन भी हम दे सकते हैं, थोड़ा सा 3D effect देने के लिए। तो एलिवेशन और 3 dp। Okay, elevation 3 dp। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा शेडो इफेक्ट आ चुका है। ओके ओके, तो इस तरीके से हम जो है EditText को जो है कस्टमाइज कर सकते हैं। ओके, अब हम थोड़ा सा कोडिंग पार्ट सीखते हैं, कैसे हम जो है ये टेक्स्ट के ये फील्ड के अंदर जो भी डेटा होगा वो हम जो है ग्रैब करके हमारे टेक्स्ट व्यू के अंदर सेट करेंगे। ओके, जो भी यूज़र यहाँ पे जो है इनपुट देगा वो इनपुट जो है वो हम यहाँ से जो है ग्रैब करके हमारे टेक्स्ट व्यू पे सेट कर देंगे। ओके, जैसे ही यूज़र ये बटन पे प्रेस करता है तब। ओके, तो ये कोड हम जो है ये थोड़ा सा कोड, इसके लिए हमें थोड़ी सी कोडिंग करनी पड़ेगी, एकदम सिंपल है। ओके, कोई डरने वाली बात नहीं है। तो पहले तो हमें क्या करना है, ये EditText को एक आईडी देनी है। तो डिज़ाइन टैब पे आ जाएंगे, इसे सिलेक्ट करेंगे। ओके, और यहाँ से आईडी दे देंगे। ओके, आईडी जो हम देना चाहे वो दे सकते हैं। नेम, ओके, नेम हम आईडी दे देते हैं इसकी। ओके, अब हमें क्या करना है, मेन एक्टिविटी हमारी जावा फाइल पे आना है। ओके, और ये कोड पे अभी आप ध्यान मत दीजिएगा। ओके, हमें क्या करना है, ये कोड ऑलरेडी हमने पिछले वीडियो में हमने सेट कर लिया था। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमें हमारे EditText को जो है लेआउट में से एक्सेस करना है। तो उसके लिए हम एक वेरिएबल बनाएंगे एकदम ऊपर, private edit text. Okay, edit text, और नाम इसका रखेंगे हम नेम। ओके, उसके बाद यहाँ पे हमें उसे जो है लेआउट में से एक्सेस करना है। ओके, तो name is equals to find view. Okay, view हम ढूंढ रहे हैं जिसकी आईडी जो है r.id. जिसकी आईडी हमने सेट की है नेम। ओके, तो ये आईडी से जो है व्यू को फाइंड करेगा। ओके, व्यू ढूंढेगा हमारे जो लेआउट है उसमें से। ओके, तो यहाँ पे हमने व्यू मिल चुका है, नेम EditText मिल चुका है। अब हमें क्या करना है, जैसे ही यूजर बटन पे क्लिक करता है, ये रहा हमारा button hello everyone button. Okay, set on click listener, ये हमारा बटन है। जैसे ही बटन पे प्रेस करते तो बटन के अंदर वाला जो कोड है वो रन होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपली इसे ऐसे ही रहने देंगे ये कोड को। ओके, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो EditText के अंदर जो भी डेटा होगा, ओके, जो भी टेक्स्ट होगा वो हम निकाल के हमारे हेलो वर्ल्ड जो टेक्स्ट है, ओके, हमारा ये जो टेक्स्ट है इसके अंदर हम सेट करवाएंगे। ओके, तो सिंपल है, हमें क्या करना है, सबसे पहले वो टेक्स्ट निकालना है। तो टेक्स्ट को हम जो है एक वेरिएबल में पहले निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे एक वेरिएबल बना देते हैं स्ट्रिंग टाइप का। ओके, क्योंकि टेक्स्ट हमेशा स्ट्रिंग में स्टोर करते हैं हम, तो इस पे स्ट्रिंग का नाम दे देते हैं हम name data is equals to. Okay, अब यहाँ पे हमें ये वेरिएबल के अंदर हम स्टोर करेंगे EditText में से डेटा निकाल के। ओके, तो हमें EditText में से डेटा कैसे निकालना है, टारगेट करेंगे हमारे EditText को नेम, उसके बाद dot get text. Okay, get text ये मेथड का यूज करेंगे। तो इससे जो भी डेटा होगा नेम के अंदर, ओके, वो हमें यहाँ से मिल जाएगा। उसके बाद डॉट टू स्ट्रिंग, ओके, और जो डेटा होगा उसे ये स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा। ओके, तो यहाँ पे हमने जो है EditText में से डेटा निकाल लिया है जो भी यूजर ने इनपुट दिया होगा। अब वो डेटा को सिंपल हमें जो है हमारे टेक्स्ट व्यू में सेट कर देना है। तो उसके लिए अगेन हमें पता है क्या करना है, hello world. Okay, hello world मतलब ये जो हमारा टेक्स्ट व्यू है वो है hello world. Okay, dot set text. Okay, इस पे हमें टेक्स्ट सेट करना है। और क्या टेक्स्ट सेट करना है, तो ये टेक्स्ट ऑलरेडी हमने यहाँ पे स्टोर करके रखा है नेम डेटा, तो वो यहाँ पे हम पास कर देंगे नेम डेटा। ओके, तो यहाँ पे हमने जो है सेट करवा लिया है। ओके, तो यहाँ पे बस इतना ही कोड करना था हमें। ओके, तो अब एक बार इसे रन करके देखते हैं। ओके, चेक करते हैं कैसा आउटपुट मिल रहा है हमें। तो मैं अपना डिवाइस कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे हमारा ऐप लॉन्च हो चुका है और आप देख सकते हैं ये रहा हमारा EditText, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ओके, ये रहा हमारा ड्रॉएबल और यहाँ पे हम टाइप भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे कुछ भी नेम टाइप कर लेते हैं। Okay, John Doe. Okay, done. Okay, back करते हैं। ओके, अब यहाँ पे मैंने नेम जो है वो टाइप कर लिया। अब मैं जैसे ही बटन पे प्रेस करूंगा, ओके, जैसे ही बटन पे मैं प्रेस करूंगा तो यहाँ पे जो है टेक्स्ट चेंज हो जाएगा। ओके, तो मैं प्रेस करता हूँ बटन पे। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम आ चुका है। ओके, ये काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। ओके, अगर कोई और नेम टाइप करते हैं, ओके, वापस से हेलो वर्ल्ड कर देते हैं, हेलो वर्ल्ड। ओके, अगेन बटन पे प्रेस करते हैं तो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड हो चुका है। ओके, टेक्स्ट यहाँ से जो है हमने निकाल के यहाँ पे सेट कर दिया। ओके, तो यहाँ पे हम इस तरीके से EditText का यूज़ कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे हमने टेक्स्ट कलर भी वाइट सेट किया हुआ है। और एक और चीज़, ये ज़रूरी नहीं है कि ड्रॉएबल आप यहीं पे सेट करें, जैसे हम बटन पे यहाँ पे सेट किया है हमने ये डायरेक्शन में, तो कोई भी साइड आप जो है ड्रॉएबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, बस उस हिसाब से आपको जो है एट्रीब्यूट देना है, ड्रॉएबल लेफ्ट या राइट या टॉप या बॉटम। ओके, और साइज भी इंक्रीज कर सकते हैं आप। ओके, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। इस वीडियो में हमने सीख लिया EditText को कैसे यूज़ करते हैं। ओके, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कोई क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे ट्विटर एंड इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं। एंड हम मिलते हैं अगले वीडियो में। And thanks for watching.